शपत ग्रेंड करने के बाद एक्शन में दिखी नवनिर्वाचित मेयर कामिनी राठोर नालों की सफाई का किया निरिक्षन आज जनपत फिरोजाबाद में मेयर कामिनी राठोर और सभी वार्डों के पार्षदों का सपत ग्रेंड का रिक्रम कायवजन किया गया लेकिन शपत ग्रेंड करने के बाद से ही मेयर कामिनी राठोर ने अपनी जिम्मेदारी को निभाना शुरू कर दिया और निकल पड़ी शहर के निरिक्षन के लिए मेर कामिनी राठोर ने आज S.R.K. कॉलेज के सामने वाले नाले में चल रही सफाई का निरिक्षन नगर आयुद घंशा मीडा के साथ किया इसके साथ साथ उन्होंने रामद्वार के सामने वाले पार्क का भी निरिक्षन किया और पार्क में टूटी पड़ी कुर्सियों को सही कराने के लिए भी कहा मेर कामिनी राठोर ने बताया कि आज उन्होंने नाले की सफाई का निरिक्षन किया है जिसमें उन्होंने देखा कि नालों की सफाई कर्मचारी बहुत अच्छे से कर रहे हैं और निरिक्षन के दोरान काम में उन्हें कोई कमी नहीं मिली इस निरिक्षण में कामिनी रठोर के साथ नगर आयुक धन्शा मीना, निगम पार्षत पूनम शर्मा, रेखायादव अवधेश कुमार, सुनिल मिश्रा और पूर पार्षत धर्यों वर्मा के साथ साथ नगर निगम के सभी आलादिकारी मौजूद रहे। देखिए ये पिल्कुल नीचे तल तक जाटकर सफाई हो रही है और आगे जो अभी बारिश आने वाली है उसमें कोई ऐसी समस्या नहीं आएगी तो आज से क्या रणनीतिया हैं किस तरीके से काम आपने शुरू करना है आगे के लिए देख रहे हैं आप जैसे कि अभी मैं निश्चर कर रही हैं और सेर में घूम भी रही हो जाँ-जाँ समस्या हैं वहां पे पूरी तरीके से संग्यान लोगी के सरबदा हम लोग ने शपत ग्रेंड शमारों को बाद मानिनी महापूर ने अपना कारेबर समाला है उसी क्रम में जो मुख्य जो नाला सफाई का जो कारे ग्रम लाले हैं और बाकी 84 जो समाल लाले हैं उनको भी हम लोग में मैडम को अफ़ित करा उसी क्रम में जो सफाई विवस्ता है उसका भी मैडम ने जाईजा लिया और आने वाला जो टाइम है उसके लिए हम लोग एक रननीती तियार कर रहे हैं ताकि और बहुत रंग से कारी कर स उसी है कम से कम छेत्र में आज ही निकलना सूब कर दिया देखिए नाले की सफाई चल लिए यह एसर के कॉलेज के सामने जो पुलिया है बहुत बड़ी सोडेट से फुट की पुलिया है जैसमें कोई रास्ता नहीं है कम से कम 30 करमचारियों को लगा कि और जैसे एक दूसरे को पला पकड़ा के उसको से कुछ निकाल ले हैं बहुत मैंनस से काम हो रहा है इसमां कम सकम 30 मौन ले जैसे बहुत आसरां तिलग नगर बाइपास रोट सर्विस रोट यह आसपास का जो एरिया है उस सब का पानी निकासी इसी एसर के पुलिया से होकर जाईगी जो मेंनाल और ज्यादा ज्यासा काम करते हैं और यहां की समस्यां को निदान करते हैं हम दोग उनके साथ हैं